जय हिंद। आज की is video में जानेंगे कि ईडब्ल्यूएस के लिए जाति आय निवास कैसे Online Apply करेंगे और अप्लाई करते समय कौन-कौन से डॉक्यूमेंट अपलोड करना है जिससे कि एक बार में ही बन जाए, रिजेक्ट ना हो। और लास्ट में ये जानेंगे कि ईडब्ल्यूएस कैसे अप्लाई करना है और अप्लाई करते समय क्या-क्या डॉक्यूमेंट देना है। जब आप ईडब्ल्यूएस अप्लाई करते हैं तो इसको बनने में 21 दिन का समय लगता है, लेकिन अप्लाई करने के 3-4 दिन बाद आपको ब्लॉक जाके वेरिफिकेशन करवाना होता है। और जब आप ब्लॉक जाएंगे तो आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लेके जाना है जिससे कि आपका ईडब्ल्यूएस का जो वेरिफिकेशन हो जाए कंप्लीट तरीका से और किसी भी प्रकार का कोई दिक्कत ना हो। और is video में ईडब्ल्यूएस को लेकर के complete process मैंने is video में बताया हुआ है, स्टेप बाय स्टेप कंप्लीट जानकारी मैंने is video में दिया हुआ है। अगर आप वीडियो को लास्ट तक देखते हैं तो आपका सारा कंफ्यूजन जो खत्म हो जाएगा। मैं niraj Mehta Bihar Purnia से मैं आप सबका स्वागत करता हूं आज के इस वाले video में और आज का video शुरू करते हैं।
सबसे पहले आपको बिहार सरकार की official website service online dot Bihar dot gov dot in की Official website पे सबसे पहले आपको आ जाना है। यहाँ पे आने के बाद आपका जो होम पेज रहेगा कुछ इस प्रकार से जो है देखने को यहाँ पे मिलेगा। यहीं से हम जो है जाति, आय, निवास और ईडब्ल्यूएस प्रमाण पत्र को Online Apply करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे आने के बाद इस वेबसाइट का जो है हिंदी और इंग्लिश दोनों माध्यम में है। यहाँ पे अगर क्लिक करते हैं हिंदी इंग्लिश में तो यहाँ पे आपके अनुसार जो है लैंग्वेज चेंज हो जाएगा वेबसाइट का। तो आप अपने लैंग्वेज के अनुसार इस वेबसाइट को जो है यहाँ पे ध्यान में रखेंगे। उसके बाद यहाँ पे जैसे कि हम यहाँ पे अंग्रेजी में कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पे जो है नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ पे एक आप, आपको ऑप्शन मिलेगा अप्लाई ऑनलाइन का। उसी के जस्ट नीचा में आरटीपीएस सर्विसेज का ऑप्शन मिलेगा। आरटीपीएस सर्विसेज के नीचा में देखेंगे आपको एक मिलेगा जनरल एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट का। यहाँ पे आपको क्लिक करना होगा। जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहीं से आपका सारा प्रमाण पत्र जो है Online Apply होगा। तो सबसे पहले आपका जो है यहाँ पे देखिए रेसिडेंटियल सर्टिफिकेट, उसके बाद यहाँ पे कास्ट सर्टिफिकेट, उसके बाद इनकम सर्टिफिकेट और इसी में नीचा में सबसे लास्ट में आएगा इकोनॉमिकली वीकेयर सेक्शन यानी कि ईडब्ल्यूएस के लिए यहाँ से आपका अप्लाई होगा। सबसे पहले हम यहाँ पे रेसिडेंटियल सर्टिफिकेट यानी कि आवासीय प्रमाण पत्र, जिसे निवास प्रमाण पत्र के भी नाम से जाना जाता है, तो इसी को सबसे पहले हम अप्लाई करेंगे। तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपसे पूछा जाएगा कि कौन सा लेवल पे आपको अप्लाई करना है। यहाँ पे ध्यान रखना होगा, अगर आप फर्स्ट टाइम आप अप्लाई कर रहे हैं तो आपको ब्लॉक लेवल पे अप्लाई करना होगा। ब्लॉक लेवल को सीओ लेवल, आरओ लेवल के नाम से भी जाना जाता है। यहाँ पे आपको ब्लॉक लेवल देखने को मिलेगा, ठीक। और यहाँ पे जब आपका ब्लॉक लेवल सर्टिफिकेट बन जाएगा, ऑनलाइन अगर आपका डाउनलोड हो जाएगा, यहाँ पे देखिए डाउनलोड सर्टिफिकेट का ऑप्शन है, यहाँ पे क्लिक करके आपको डाउनलोड कर लेना है। यहाँ पे डाउनलोड अगर हो जाएगा तो उसके बाद जो है ब्लॉक लेवल का सर्टिफिकेट नंबर और उसके बाद अपना नाम डाल करके एसडीओ लेवल पे आपका अप्लाई होगा। जब आप एसडीओ लेवल पे अप्लाई करेंगे तो आपको ब्लॉक लेवल का सर्टिफिकेट जो है अपलोड करना होता है। उसके साथ एक अदर डॉक्यूमेंट के तौर पे आधार कार्ड अपना अपलोड कर सकते हैं। जब आपका सब डिवीजन लेवल यानी कि एसडीओ लेवल अगर आपका डाउनलोड हो जाएगा तो एसडीओ लेवल बनने के बाद उसके बाद जो है लास्ट में डिस्ट्रिक्ट लेवल बनता है, ठीक। और डिस्ट्रिक्ट लेवल पे जो है आपको जब अप्लाई करेंगे तो वहाँ पे जो आपको एस सब डिवीजन लेवल का सर्टिफिकेट जो है अपलोड करने के लिए बोला जाएगा, ठीक। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे ब्लॉक लेवल के ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। तो चलिए यहाँ पे क्लिक करने के बाद जो आपका जो होम पेज रहेगा कुछ इस प्रकार से ओपन हो जाएगा, जहाँ से आप ऑनलाइन आवेदन करेंगे। यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा फॉर्म नंबर मिल जाएगा, निवास प्रमाण पत्र हेतु आवेदन पत्र राजस्व अधिकारी स्तर से, जिसको रिवेन्यू ऑफिसर के नाम से भी जाना जाता है। यहाँ पे देखिए रिवेन्यू ऑफिसर लेवल, ठीक, इसी को आरओ लेवल बोल सकते हैं, ब्लॉक लेवल या फिर सर्कल ऑफिसर लेवल भी आपके, यानी कि सर्कल ऑफिसर लेवल के नाम से भी जाने जाता है इसको। चलिए उसके बाद सबसे पहले यहाँ पे आपको डिटेल फिल करना होगा। तो ये डिटेल जो है आपको डिटेल्स ऑफ अप्लीकांट, जिसके नाम से ये सर्टिफिकेट बना रहे हैं आप या बनाना चाहते हैं, उसी का डिटेल यहाँ पे फिल करना होगा। तो सबसे पहले यहाँ पे अपने अनुसार यहाँ पे जेंडर को सिलेक्ट करेंगे। चलिए यहाँ पे हम अपने अनुसार जेंडर को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पे आपको श्री या कोई अभिवादन नहीं, आप देख लेंगे आपको क्या अच्छा लगता है। अगर अपने नाम के आगे श्री लगाना चाहते हैं तो लगा सकते हैं, नहीं लगाना चाहते हैं तो नहीं लगा सकते हैं। तो हम यहाँ पे कुछ नहीं लगाना चाहते, ठीक। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना नाम फिल करना होगा इंग्लिश में। देखिए यहाँ पे होता यह है कि जब अपना नाम यहाँ पे जैसे टाइप करेंगे, जैसे कि मैं अपना नाम अगर यहाँ पे टाइप करूँ, टाइप करने के बाद जैसे ही स्पेस पे क्लिक करेंगे, इस साइड देखिए अपने आप जो है नाम हिंदी में आपका हो जाएगा। लेकिन ऐसा आपका तभी होगा जब आप लैपटॉप में या फिर डेस्कटॉप में जो है इसको अप्लाई करेंगे। अगर आप मोबाइल से अप्लाई करेंगे तो इंग्लिश में आपको इंग्लिश से फिल करना होगा और हिंदी में भी आपको फिल करना होगा। तो सेम इसी तरीका से यहाँ पे फादर नेम, मदर नेम आपको फिल कर देना है। अगर कोई किसी महिला की आप यानी कि किसी महिला का अगर आप बना रहे हैं, वैसे स्थिति में आपको यहाँ पे जो हस्बैंड का भी जो है यहाँ नाम फिल करना होगा अगर वो मैरिड है तो, ठीक। उसके बाद नीचे की तरफ आएंगे, अन्यथा यहाँ पे खाली छोड़ देंगे। यहाँ पे आपको एक मोबाइल नंबर, एक जो है ईमेल आईडी दे दें, जिससे कि आने वाले समय में आपको काम देगा। जब भी आपका बन के सर्टिफिकेट आएगा तो इस पे जो है आपका विभाग की ओर से ईमेल पे जो है ना पीडीएफ भेज देगा। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना एड्रेस फिल करना होगा डिटेल में, जो जो आपसे पूछा जाएगा वो आपको यहाँ पे बताना है। सबसे पहले यहाँ पे आपका स्टेट बिहार यहाँ पे सिलेक्ट होगा, आपका डिस्ट्रिक्ट क्या है वो यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे, अपना अनुमंडल क्या है वो यहाँ पे सिलेक्ट कीजिए, अब ब्लॉक आपका क्या है यहाँ पे सिलेक्ट कीजिए। उसके बाद यहाँ पे जो है स्थानीय निकाय का प्रकार, मतलब कि आप कहाँ किस तरह के निकाय में रहते हैं, जैसे ग्राम पंचायत में रहते हैं, नगर निगम में रहते हैं, नगर परिषद या नगर पंचायत। हम यहाँ नगर यानी सॉरी ग्राम पंचायत से बिलोंग करते हैं तो ग्राम पंचायत पे क्लिक करेंगे, ग्राम पंचायत का नाम आपका आ जाएगा, सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको वार्ड नंबर यहाँ पे दे देना है। नीचे की तरफ यहाँ पे जो है आपको अपना गांव का नाम लिखना है, गांव मोहल्ला का नाम, यहाँ पे पोस्ट ऑफिस का नाम लिखेंगे, पुलिस स्टेशन आपका क्या है वो फिल करेंगे, आपका पिन नंबर क्या है वो फिल करेंगे। यहाँ पे आपको एक फ़ोटो अपलोड करना है, फोटो का साइज 50 से 100 के भी रखेंगे, ठीक। और अपने फोटो पे जो है हस्ताक्षर करके अपलोड करेंगे। हस्ताक्षर जो आपका फोटो पे होना चाहिए, आपका जो है।
जो है फेस पर नहीं होना चाहिए, साइड में आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आधार नंबर अगर आप फिल करेंगे तो आधार के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक रहेगा उस पर ओटीपी आएगा, ओटीपी के माध्यम से आपका जो है वेरिफिकेशन होगा। तो यहाँ पे हम आधार का ऑप्शन जो खाली छोड़ देते हैं क्योंकि हम यहाँ पे डॉक्यूमेंट अपलोड करने वाले हैं। नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ पे आपको बताना होगा कि आपका निवास क्या है, अस्थाई है या अस्थाई है। हम मेरा जो यहाँ पे अस्थाई है तो अस्थाई को सिलेक्ट करेंगे। यहाँ पे आपको उद्देश्य बताना है कि किस उद्देश्य से आप ये प्रमाण पत्र जो है अप्लाई कर रहे हैं। तो यहाँ पे ईडब्ल्यूएस के लिए हम अप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ पे लिख देंगे ईडब्ल्यूएस प्रमाण पत्र बनाने हेतु, ईडब्ल्यूएस के वेरिफिकेशन, ईडब्ल्यूएस का सत्यापन हेतु। इस तरह से जो आप देख लेंगे, ऐसा कोई जो यहाँ पे रीजन आपको बता देना है। उसके बाद नीचे की तरफ आएंगे, अगर यहाँ पे टिक लगा हुआ रहेगा तो टिक रहने देंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको ये ऑप्शन को यानी कि सॉरी ये जो कैप्चर है, कैप्चर को यहाँ पे फिल कीजिए और प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक कीजिए। और जैसे ही प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपका नेक्स्ट पेज आ जाएगा। ठीक, चलिए नेक्स्ट पेज आपका जो कुछ इस तरह से ओपन हो जाएगा। यहाँ पे यहाँ पे देखिए जैसे कि आपको देखने को मिल रहा होगा स्व घोषणा प्रमाण पत्र, ये ऑटोमेटिक आपका फिल होता है। नीचे में आपको अटैच एनेक्सर का ऑप्शन मिलेगा। सबसे पहले यहाँ पे आपको डिटेल चेक कर लेना, अगर डिटेल आपका सही रहता है तो अटैच के ऑप्शन पे क्लिक कीजिए। अगर लगे कि कुछ डिटेल गलत है या फिर कुछ डिटेल जो है मिस्टेक से गलती फिलअप हो गया है तो एडिट के ऑप्शन पे क्लिक करके आप दोबारा से उसे फिल कर देंगे। यहाँ पे अटैच के ऑप्शन पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपका डॉक्यूमेंट वाला पेज इस तरह से निकल के आ जाएगा। डॉक्यूमेंट में आप ये सारा डॉक्यूमेंट जो है यानी कि जो भी इसमें डॉक्यूमेंट का ऑप्शन आ रहा है इनमें से कोई सा भी एक डॉक्यूमेंट दे दीजिए। आप कोशिश कीजिए अपना आधार कार्ड देने का या मतदाता पहचान पत्र, क्योंकि आधार कार्ड अगर आप देते हैं तो आधार में जो एक साइड में आपका फोटो होता है, डेट ऑफ बर्थ होता है, एक साइड में जो है आपका एड्रेस होता है। तो कोशिश कीजिए आधार कार्ड देने का। चलिए यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि ये जो निवास प्रमाण पत्र आप बना रहे हैं तो इसमें आप कोशिश कीजिए आधार कार्ड देने का, पैन कार्ड नहीं दीजिएगा यहाँ पे, क्योंकि अगर पैन कार्ड देते हैं तो रिजेक्ट हो जाएगा आपका फॉर्म। इसलिए क्योंकि पैन कार्ड में सिर्फ आपका नाम, आपका फादर्स नेम, आपका फोटो होता है, डेट ऑफ बर्थ ये होता है, लेकिन एड्रेस प्रूफ नहीं होता। तो आपने जो निवास प्रमाण पत्र अप्लाई फॉर्म फिलअप करते समय उसमें जो आपने एड्रेस दिया है उस एड्रेस के लिए आपको एक एड्रेस प्रूफ जो भी देना होगा, तो उसके लिए आप आधार कार्ड दे दीजिए। हम आपको यहाँ पे कहना ये चाहेंगे कि जब अगर आप निवास प्रमाण पत्र अप्लाई करेंगे तो आपको कम से कम दो यहाँ पे डॉक्यूमेंट देना, दो डॉक्यूमेंट। अपना एक आधार कार्ड दे दीजिए, अगर खुद का मतदाता पहचान पत्र है तो वो यहाँ पे दे दीजिए। एक ही में पीडीएफ में जो आपको यहाँ पे अपलोड करना होगा। अगर आपका मतदाता पहचान पत्र नहीं है तो अपना आधार कार्ड दे दीजिए और अपने पिताजी का आधार कार्ड दे दीजिए। अगर दो डॉक्यूमेंट आप देते हैं तो एक बार में ही आपका जो है निवास प्रमाण पत्र बन जाएगा, रिजेक्ट नहीं होगा। लेकिन ज़्यादातर जो है रिजेक्ट भी हो जाता है अगर आप सिर्फ अपना आधार कार्ड देंगे। और यहाँ पे ध्यान रखेंगे कि आपको आधार कार्ड जब अपलोड करेंगे तो साइड में हम आपको दिखा रहे हैं, ऐसा इसी तरह से जो है आपको दो आगे और पीछे वाला आधार कार्ड जो है आपको यहाँ पे देना होगा और अपने आधार कार्ड के जस्ट नीचा में जो सिग्नेचर करके जो है आपको अपलोड करना होगा एक ही पीडीएफ में। ठीक ठीक, चलिए उसके बाद ये इसमें से कोई सा भी आप सेलेक्ट कर लेंगे। हम यहाँ पे आधार कार्ड को सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको जो है ऑप्शन आ जाएगा कि आपका जो ये डॉक्यूमेंट है कितना मतलब कि साइज का होना चाहिए और कौन सा फॉर्मेट में होना चाहिए यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। जैसे निवास प्रमाण पत्र के लिए बोला गया है कि दो एमबी से कम तक में रहेगा तो यहाँ पे आपका जो अपलोड हो जाएगा, लेकिन दो एमबी से ज़्यादा रहेगा तो फिर अपलोड नहीं होगा। तो दो एमबी बहुत एमबी है, ठीक। तो ये आधार कार्ड आपको यहाँ पे दे देना है। आपको ध्यान रखना होगा, हम आपको यहाँ पे दिखा रहे हैं कि ऊपर में जो है आपको अपना आधार कार्ड देना है, जस्ट उसका नीचा में जो है आप अपने पिताजी का आधार कार्ड दे देंगे या फिर आपका अपना अगर वोटर कार्ड है तो वो कार्ड दे दीजिए। एक ही पेज पे ये जीरोक्स करके जो है सिग्नेचर करके जो है कुछ इस तरीका से एक ही पीडीएफ में अपलोड करके यहाँ पे जो है चूज फाइल पे क्लिक करके यहाँ पे अपलोड कर देना है, ठीक। ये बात आप ध्यान रखेंगे। चलिए ये अपलोड चूज फाइल के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, आपका जो है यहाँ पे अपलोड हो जाएगा। और सेव के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो एक बार जो है फिर से आपका इस तरह का ऑप्शन देखने को मिलेगा। यहाँ पे देखिए एक आधार कार्ड का ऑप्शन आ रहा है जो कि आपका ब्लू कलर का रहेगा। यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो आपका जो डॉक्यूमेंट है यहाँ पे आगे में निकल के आ जाएगा, शो हो जाएगा, आपको देखने के लिए मिल जाएगा। तो एक बार आपको चेक कर लेना है कि आपने जो डॉक्यूमेंट यहाँ पे अपलोड किया है वो डॉक्यूमेंट आपका ही है और जो आपने डॉक्यूमेंट अपलोड किया वो डॉक्यूमेंट सही तरीका से सही सही रूप से दिखाई दे रहा है या नहीं दे रहा है। अगर थोड़ा सा भी ब्लर दिखेगा तो आपका फॉर्म रिजेक्ट होने का चांस हो जाएगा। उसके बाद लास्ट में यहाँ पे सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, आपका फॉर्म सबमिट हो जाएगा। सबमिट होने के बाद आपको एक पीडीएफ मिलेगा। पीडीएफ जो नीचे आएंगे, नीचे में आपको एक्सपोर्ट टू पीडीएफ का ऑप्शन मिलेगा, उस पर क्लिक करके पीडीएफ को आपको डाउनलोड कर लेना है। और आपने जो मोबाइल नंबर और आपने जो ईमेल आईडी दिया था, ईमेल, मोबाइल नंबर पे जो आपका रेफरेंस नंबर चला जाएगा, यही आपको ध्यान से रखना है, संभाल के रखना है। और आपका जो है जीमेल आईडी पे जो आपका पीडीएफ अभी आपका जो डाउनलोड हुआ वही पीडीएफ आपको जीमेल पे भी भेज देगा विभाग की ओर से थोड़ा देर बाद। इस प्रकार से जो अपने निवास प्रमाण पत्र को अप्लाई कर लेना है। अभी हमने जो है आवासीय प्रमाण पत्र यानी कि निवास प्रमाण पत्र Online Apply करने का प्रोसेस जाना था और निवास प्रमाण पत्र के लिए कौन कौन से डॉक्यूमेंट देना है जिससे कि फॉर्म रिजेक्ट ना हो जाना था। अब हम जानेंगे जाति प्रमाण पत्र कैसे Online Apply करेंगे और जाति प्रमाण पत्र के लिए जो है क्या क्या डॉक्यूमेंट देना है जिससे कि जाति प्रमाण पत्र रिजेक्ट ना हो, एक बार में ही बन जाए। तो जाति प्रमाण पत्र अप्लाई करने के लिए फिर से आपको होम पेज पे आ जाना है, यानी कि Official website का होम पेज जो कि आप सब स्क्रीन पे देख सकते हैं। यहाँ पे आने के बाद सेम वही प्रोसेस आपको करना होगा। अप्लाई के नीचा में यहाँ पे देखिए आरटीपीएस सर्विसेज के नीचा में जनरल वाला ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। तभी रेसिडेंशियल पे क्लिक किए थे हम, यहाँ पे जो है अभी कास्ट सर्टिफिकेट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, फिर से ब्लॉक लेवल पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद जो यहाँ पे आपका जो है जाति प्रमाण पत्र का जो है यहाँ पे फॉर्म इस तरह से ओपन हो जाएगा। फॉर्म का यहाँ पे नाम देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे अनुसूचित जाति यानी कि आपका एससी हो गया, अनुसूचित जनजाति यानी एसटी हो गया, पिछड़ा वर्ग जिसको बीसी के नाम से जाना जाता है और अत्यंत पिछड़ा जिसे ईबीसी के नाम से जाना जाता है, ये गैर आरक्षित वर्ग जिसका नाम है जनरल या फिर यूआर, अनरिजर्व कैटेगरी बोला जाता है। यूआर का मतलब अनरिजर्व। और ये, ये जो आपका बनेगा रेवेन्यू ऑफिसर लेवल पे बनेगा, जो कि मैंने पहले ही आपको सबको बताया हुआ था। चलिए सेम प्रोसेस है कि यहाँ पे आपको जेंडर को फिल करना होगा। अभिवादन में आप अपने अनुसार यहाँ पे देख लीजिए। अप्लीकांट का नाम आपको फिल करना है हिंद अंग्रेजी में, हिंदी में, फादर्स नेम, मदर्स नेम। अगर कोई महिला मैरिड है तो वैसी स्थिति में हस्बैंड का नाम फिल कीजिए, अगर मैरिड नहीं है तो यहाँ पे आप ब्लैंक छोड़ देंगे। मोबाइल नंबर और एक ईमेल आईडी फिल करेंगे। स्टेट का नाम यहाँ पे सिलेक्ट कीजिए, जैसे बिहार आपका सिलेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे आपको अपना जो है डिस्ट्रिक्ट का नाम सिलेक्ट कीजिए। सब डिवीजन यानी कि अनुमंडल क्या है, आपका ब्लॉक क्या है, यहाँ पे इनमें से चार प्रकार में आपका कौन सा टाइप आपका है वो यहाँ पे सेलेक्ट कीजिए। पहले वाला जो फॉर्म फिलअप करे थे निवास प्रमाण पत्र, तो उसमें जो कि मैंने पूरा डिटेल से बताया हुआ था, तो इसमें थोड़ा सा हम जो है वीडियो को शॉर्ट में जो है आपको बता रहे हैं। फिर से जो आपको यहाँ पे पंचायत का नाम ऑप्शन आएगा सिलेक्ट करने का, सिलेक्ट कर लीजिएगा। यहाँ पे वार्ड वार्ड नाम संख्या, यहाँ पे जो है आपको ग्राम यानी कि विलेज या टाउन का नाम लिखिए, पोस्ट ऑफिस और आपका थाना यहाँ पे क्या है, पिन नंबर यहाँ पे डालिए। और अभी जो हम यहाँ पे एड्रेस फिल किए हैं ये परमानेंट एड्रेस है, ठीक। और परमानेंट और नीचा में जो अब एड्रेस पूछ रहा है हमसे प्रजेंट एड्रेस, अगर आपका परमानेंट एड्रेस और प्रजेंट एड्रेस दोनों सेम है तो यहाँ पे टिक कर देंगे। अगर आपका परमानेंट एड्रेस अलग है और प्रजेंट एड्रेस अलग है तो वैसी स्थिति में यहाँ पे जो है आपको टिक नहीं करना है, बल्कि आपको बताना होगा कि प्रेजेंट में अभी आप कहाँ रह रहे हैं, उस अनुसार से यहाँ पे आपको डिटेल बताना होगा। तो मेरा दोनों सेम है तो यहाँ पे हम टिक कर देंगे। टिक करने के बाद ये सारा डिटेल आपका जो है फिल हो जाएगा। यहाँ पे थोड़ा टिक लगने में थोड़ा सा जो है टाइम लग जाता है, तो इसलिए आपको यहाँ पे टिक लगा लगा देना है। चलिए टिक लग गया मेरा। नीचे की तरफ आएंगे, देखेंगे कौन सा ऑप्शन यहाँ पे खाली है। आ, जैसे यहाँ पे देखिए सबसे पहले आपको फोटो फोटो आपका जो इस तरह से जो है आपको यहाँ पे अपलोड करना है। पचास से सौ का भी सेम वही फोटो जो आपका यहाँ पे आपका अपलोड हो जाएगा। एक बार सिग्नेचर करके फोटो में आपको यहाँ पे रख लेना है अपने जो है सिस्टम में, ठीक। उसके बाद साइड में आपको देखने को मिल जाएगा किस तरह का जो है फोटो आपको अपलोड करना है। आ, उसके बाद यहाँ पे बताना होगा पेशा आपका क्या है, स्टूडेंट या क्या कोई और है, तो यहाँ पे स्टूडेंट को हम सिलेक्ट करेंगे। अब यहाँ पे जो आपको ये बताना होगा आपकी कैटेगरी क्या है। देखिए यहाँ पे अत्यंत पिछड़ा वर्ग का मतलब हुआ ईबीसी, जिसको बीसी वन के नाम से जाना जाता है, और पिछड़ा वर्ग का मतलब हुआ बीसी, जिसको बीसी टू के नाम से भी जाना जाता है। ये अनुसूचित जाति जिसे एससी के नाम से जाना जाता है, अनुसूचित जनजाति जिसको एसटी के नाम से हम जानते हैं, और यहाँ पे लास्ट में गैर आरक्षित जिसको हम जनरल के नाम से जानते हैं। तो हम ये जो ईडब्ल्यूएस के लिए हम बना रहे हैं, तो ऐसे में जो हम यहाँ पे गैर आरक्षित को सिलेक्ट करेंगे, लेकिन जैसे ही गैर आरक्षित को आप सेलेक्ट करेंगे तो आपको यहाँ पे जाति सेलेक्ट करने का ऑप्शन नहीं देगा। वो आपको पता होना चाहिए कि मेरा जो है अनरिजर्व कैटेगरी से हम आते हैं, जनरल से आते हैं, तो यहाँ पे मेरा जाति क्या है। तो यहाँ पे चलिए हम अपना जाति को सिलेक्ट करना करेंगे, B R A H A M N select करेंगे, स्पेस पे क्लिक करेंगे, ये ऑटोमेटिक आपका जो है हिंदी में ले लेगा। उसके बाद नीचे की तरफ आएंगे और यहाँ पे जो है आपको ये जो कैप्चर है फिल करेंगे और नीचा में देखिए यहाँ पे प्रोसीड का ऑप्शन आएगा, यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपका जो है इस तरह का जो है एक इंटरफेस देखने को मिलेगा, जहाँ पे आपको सारा डिटेल चेक कर लेना एक बार। अगर इसमें लगे कोई चीज़ गलत है तो यहाँ पे देखिए एडिट का ऑप्शन है, एडिट पे क्लिक करेंगे।
ठीक। अगर लगे सारा चीज़ सही है तो अटैच के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और ये सारा चीज़ होने के बाद अटैच पे क्लिक करने के बाद नेक्स्ट पेज आपके सामने इस तरह का आएगा। सेम वही प्रोसेस है जो मैंने निवास प्रमाण पत्र में बताया हुआ था, सेम वैसा ही आपको मिलेगा। यहाँ पे आपको एक डॉक्यूमेंट सेलेक्ट करना होगा, तो कोशिश कीजिए आप यहाँ पे आधार कार्ड सेलेक्ट करने का। इसमें कौन कौन डॉक्यूमेंट देना है वो भी हम जानेंगे। आधार कार्ड को यहाँ पे सिलेक्ट करने के बाद जो है आपका आधार कार्ड सेलेक्ट हो जाएगा। और यहाँ पे जैसे कि निवास प्रमाण पत्र में यहाँ दो एम बी का ऑप्शन दिया था, यानी कि दो एम बी तक या दो एम बी से कम में जो है आपको कोई सा भी फाइल जो अपलोड करना है। लेकिन यहाँ पे जाति प्रमाण पत्र में एक एम बी या उससे कम तक में आपको फाइल अपलोड करना है, ठीक। उसके बाद चलिए यहाँ फाइल का जो यहाँ पे फॉर्मेट भी बता दिया है और इसमें कौन कौन से डॉक्यूमेंट देना है ये जान लेते हैं थोड़ा सा पहले। तो चलिए यहाँ पे जैसे कि हम एक फॉर्मेट बना के रखें, जैसे कि देखिए यहाँ पे इस तरह से जो आपको आधार कार्ड लेना है। जैसे कि मैं अगर अपना जैसे कि हमको अगर अपना बनाना है तो सबसे पहले हम यहाँ पे अपना आधार कार्ड देंगे, आगे का भी और पीछे का भी, और नीचा में सिग्नेचर कर देंगे। इसको एक ए फोर साइज में जो है ना आधार कार्ड का क्या करना, फोटो कॉपी करवा लेना है, ठीक। ऊपर में यहाँ पे फोटो कॉपी कराने के बाद लिखना है इसमें आवेदक का आधार, नीचा में यहाँ पे जो है जिसका ये आधार है उससे यहाँ पे सिग्नेचर करवा लेना है, और एक नीचा में जो है पिता का आधार दे देना है, अपना आधार के साथ साथ पिता का आधार देना है, ठीक। और यहाँ पे लिख देना है आवेदक के पिता का आधार, दोनों साइड का, आगे का भी और पीछे का भी, और यहाँ पे पिताजी से अपना सिग्नेचर करवा लेंगे, ठीक। अगर कोई शादीशुदा महिला है तो वैसी स्थिति में जो है आपको कैंडिडेट का यहाँ पे देना होगा, उसके बाद उसके पिताजी का यहाँ पे देना होगा, पिता के साथ साथ जो है इनको यहाँ पे हस्बैंड का भी आधार जो है यहाँ पे देना, सिग्नेचर करवा के यहाँ पे लिख देना है आवेदक के पति का आधार, यहाँ पे ऊपर में लिख देना होगा। ये हो गया सिर्फ आधार कार्ड। अगर आपका जमीन का खतियान है तो आपको इसमें नहीं, इसके अलावा दूसरा पेज में आपको जो खतियान का भी एक स्कैनिंग करके उसको जो एक ही पीडीएफ में जो मर्ज करके आपको अपलोड करना होगा। ये सारा डॉक्यूमेंट जो आपको देना होगा, क्यों देना होगा तो आइए थोड़ा सा जान लेते हैं। चलिए यहाँ पे जैसे कि अगर आप इसमें आएंगे, यानी कि जहाँ पे आपने फॉर्म फिलअप किया था, तो यहाँ पे देखिए आपने अपना एड्रेस फिल किया हुआ था। एड्रेस को प्रूव करने के लिए आप अपना आधार कार्ड दे दिए, अपने पिताजी का आधार कार्ड, जैसे आपका एड्रेस प्रूफ हो गया, लेकिन आपका जो है ये भी प्रूफ होना चाहिए ना कि आपका जो है जाति ब्राह्मण है, तो इसको प्रूव करने के लिए जो है आपको आपका खतियान होना चाहिए। अगर खतियान है, जरूरी नहीं है कि आपके पास होना ही चाहिए, अगर है तो दे दीजिए, अगर नहीं है इसीलिए हम आपको दो तरह का आधार कार्ड बताएं, अपना आधार दे दीजिए, एक जो है अपने पिताजी का आधार कार्ड, ये दो आधार कार्ड अगर आप दे देते हैं तो आपका यहाँ पे जो है बन जाएगा। या फिर इससे पहले अगर आपने कभी भी ये जाति प्रमाण पत्र अगर आपने कभी भी बनाया है, अगर वो आपके पास है पुराना, चाहे कितना भी पुराना क्यों ना हो, अगर है तो अपने आधार के साथ, अपने पिताजी का आधार के साथ नीचा में जो है ना पुराना वाला जो है जाति प्रमाण पत्र को भी जो है एक ही पीडीएफ में मर्ज करके जो है एक ही पीडीएफ बना करके यहाँ पे अपलोड कर देना। साइज जो कि आपका एक एमबी से कम रहना चाहिए। चलिए उसके बाद फिर से जो यहाँ पे आपको अपलोड कर देना होगा, ये डॉक्यूमेंट आपको देना जरूरी है, अगर नहीं देते हैं तो फॉर्म आपका रिजेक्ट भी हो सकता है।
चलिए यहाँ पे होने के बाद जो है आपको सेव के ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। आगे का वही प्रोसेस है, यहाँ पे आपको लास्ट में सबमिट कर देंगे, आगे आपको एक रिसीविंग मिलेगा, रिसीविंग को आपको डाउनलोड करके रख लेना है। इस प्रकार से जो है आप अपना जो है जाति प्रमाण पत्र को यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं और रिसीविंग को अपने पास संभाल के रखेंगे। अभी तक हम निवास प्रमाण पत्र और जाति प्रमाण पत्र कैसे Online Apply करना है इसका प्रोसेस हम जान चुके हैं। अब हम जानेंगे आय प्रमाण पत्र कैसे Online Apply करना है, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट देना है और ये जो प्रमाण पत्र हम अप्लाई करेंगे ईडब्ल्यूएस के बेस पे हम अप्लाई करने वाले हैं। तो ईडब्ल्यूएस और ये इनकम ये दोनों को साथ में मिला के चलेंगे कि कैसे आपको अप्लाई करना है, इनकम कितना डालना है। सबसे पहले आपको फिर से आपको होम पेज पे आ जाना होगा। यहाँ पे आपको अंग्रेजी हिंदी जो भी आपको अच्छा लगे, जो भी सही लगे उसमें आप वेबसाइट को रखिए। चलिए इस बार को हम हिंदी में ही रख देते हैं। तो सेम प्रोसेस है, ऑनलाइन के नीचे यहाँ पे लोक सेवा का अधिकार, उसके नीचे सामान्य प्रशासन का विभाग, यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे देखिए आय प्रमाण पत्र, तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो है आपका आय प्रमाण पत्र का जो है फॉर्म जो है निकल के आ जाएगा ब्लॉक लेवल वाला। चलिए यहाँ पे आने के बाद आपको जो है सेम डिटेल वही फिल करना है, डिटेल्स ऑफ अप्लीकांट का। यहाँ पे आप जेंडर को सिलेक्ट करेंगे, अभिवादन सेलेक्ट करेंगे, अपना नाम, अपने फादर्स ने मदर का नाम फिल करेंगे। अगर कोई महिला मैरिड है तो वैसी स्थिति में यहाँ पे हस्बैंड का नाम फिल करना जरूरी है, अगर नहीं है तो यहाँ पे खाली छोड़ दीजिए। एक मोबाइल नंबर दीजिए, एक ईमेल आईडी दीजिए, ये देना जरूरी है। अगर आप देते हैं तो आगे आपको ही काम आएगा, अगर नहीं देते हैं तो आगे चल के हो सकता है आपको दिक्कत हो जाए। कोशिश कीजिए आपके पास एक मोबाइल नंबर होगा और एक ईमेल आईडी भी होगा, तो दोनों दे दीजिए यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना एड्रेस फिल करना, अपना स्टेट, जिला, अनुमंडल, प्रखंड, जैसे पहले वाला फॉर्म में मैंने सिलेक्ट किया था सेम उसी प्रोसेस से इसको यहाँ पे फिलअप कर लेना। यहाँ पे फोटो भी आपको वही जो पहले वाला फॉर्म में हम दिए थे सेम वही फोटो यहाँ पे आप एक साइज बना के रख लीजिएगा। पचास से सौ के बी तक में, अस्सी नब्बे सौ के बी का अगर भी रखते हैं तो फिर आपका यहाँ पे ले लेगा। तो फोटो जो है आपका वैसा ही होना चाहिए, सिग्नेचर किया हुआ। यहाँ पे लिखा नहीं है सेल्फ अटेस्टेड, लेकिन हम आपको बता रहे हैं, बोल रहे हैं कि आप ऐसा ही दीजिए तो अच्छा रहेगा। चलिए उसके बाद नीचा में आपको अन्य डिटेल फिल करना, तो यहीं पे आपको सारा चीज़ फिल करना। सबसे पहले आपको बताना होगा कि आप जो बना रहे हैं तो आपका जो है पेशा क्या है। अगर इसमें देखिए सरकारी सेवा, निजी सेवा, व्यापार, किसान, गृहिणी, अन्य का ऑप्शन है, छात्र का भी ऑप्शन है, यानी कि स्टूडेंट का। तो यहाँ पे स्टूडेंट हम बना रहे हैं ना, तो हमको यहाँ पे स्टूडेंट का ऑप्शन सेलेक्ट करना होगा। उसके बाद यहाँ पे उद्देश्य आपको बताना है कि आप जो इनकम सर्टिफिकेट बना रहे हैं किस उद्देश्य से बना रहे हैं, किन कामों में आपको इनकम सर्टिफिकेट का उपयोग करना है। तो यहाँ पे ईडब्ल्यूएस के लिए हम बना रहे हैं तो यहाँ लिख देंगे E W S, four E W S लिख देंगे। ठीक, चलिए उसके बाद नीचे में आपको यहाँ पे बताना होगा कि आपका इनकम क्या है। जब यहाँ पे टोटल इनकम में आएंगे तो यहाँ पे देखिए कुल वार्षिक आय, मतलब कि टोटल इनकम एनुअल, मतलब साल का इनकम आपको बताना होगा। तो चलिए यहाँ पे हम साल का इनकम यहाँ पे बताते हैं। और यहाँ पे देखिए जब आप यहाँ पे इनकम ये सारा डिटेल आप फिल करेंगे, ऊपर का हम यहाँ पे खाली छोड़े हैं, तो नीचे में सेल्फ डिक्लेरेशन जो है ये ऑटोमेटिक जो है आपका फिल होगा। और जैसे कि हम यहाँ पे उदाहरण के तौर पे चलिए यहाँ पे हम बता देते हैं, जैसे कि सरकारी सेवा से मेरा कुछ नहीं है, जैसे कि मान लेते हैं इनका मेरा जो है कृषि से मान लेते हैं कि मेरा जो है इतना इनकम हो रहा है, और व्यवसाय से भी मान लेते हैं कि मेरा जो है इतना इनकम हो जा रहा है, और अन्य स्रोत से भी हम मान लेते हैं कि मेरा जो है इनकम इतना हो रहा है। चलिए इतना होने के बाद यहाँ पे देखिए आपको टोटल इनकम यहाँ पे शो कर दिया। सभी से जोड़ करके नीचे आएंगे, यहाँ पे जो है आपका ये एड्रेस रहेगा। और यहाँ पे देखिए लास्ट में बोलता है मेरे परिवार की वार्षिक आय। यहाँ पे देखिए मेरे परिवार, परिवार के अंतर्गत जो भी आ रहा है सभी का वार्षिक आय जो है यहाँ पे देखिए व्यवसाय से इतना है, कृषि से इतना है, अन्य स्रोत से इतना है, कुल वार्षिक आय आपका इतना हुआ। ठीक, यहाँ समझ गए। यहाँ पे जो है आपको परिवार का वार्षिक आय देना होगा, तो आपको पहले ये जानना होगा परिवार में कौन कौन आता है। तो परिवार को जानने के लिए हम EWS का फॉर्म ओपन कर लेंगे और EWS फॉर्म ओपन करने के बाद सबसे नीचे आएंगे, यहाँ पे जो है बताया गया है परिवार में कौन कौन व्यक्ति सम्मिलित है। चलिए यहाँ पे देखिए परिवार का ऑप्शन है, स्टार मार्क लगा हुआ है। देखिए यहाँ पे लिखा परिवार में सम्मिलित है, तो कौन कौन सम्मिलित है? अभ्यर्थी जो आरक्षण का लाभ लेना चाहता हो। अभ्यर्थी जैसे आप अप्लाई कर रहे हैं तो आप अभ्यर्थी हो गए, आप आरक्षण का लाभ लेना चाहते हैं। EWS बनाने का मतलब यही होता है कि आपको कहीं ना कहीं आरक्षण का लाभ लेना है, कोई जॉब के लिए जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाना है, या फिर जो आप स्कूल कॉलेज में जो है एडमिशन के लिए आपको EWS की जरूरत है, इसलिए आप बना रहे हैं। आरक्षण का लाभ लेना तभी तो आप बना रहे हैं। तो आरक्षण का लाभ आप लेना चाहते हैं तो आप ही आरक्षण के जो है यानी कि आप ही अभ्यर्थी हो गए। चलिए उसके बाद अभ्यर्थी के माता पिता, तो आपका मम्मी और पापा, तो यहाँ पे जो है अभ्यर्थी कैंडिडेट हो गया, कैंडिडेट का आ, मदर और फादर, तो यहाँ पे तीन लोग हो गया। अगर अभ्यर्थी का जो है कोई भाई और बहन है और वो 18 वर्ष से कम उम्र का है तो वो परिवार में शामिल होगा। अगर 18 वर्ष से, यहाँ पे लिखा है 18 वर्ष से कम आयु के भाई बहन, तो 18 वर्ष से अगर कम उम्र का भाई और बहन है तो वो आपका परिवार में शामिल होगा। उसके बाद यहाँ तथा पति एवं पत्नी, अगर अभ्यर्थी मैरिड है तो वो भी यहाँ पे शामिल होगा, उसकी पत्नी भी यहाँ पे शामिल होगी। अगर उसकी कोई संतान है लेकिन संतान का उम्र जो है 18 वर्ष से कम होना चाहिए तो वो वो भी यहाँ पे शामिल होगा। और इस परिवार में जो जो इसमें शामिल हुआ सभी का इनकम यहाँ पे बताना होगा। अगर कोई भाई और बहन 18 वर्ष से ऊपर का है, अगर उनका कोई इनकम है तो यहाँ पे इंक्लूड नहीं करना, क्योंकि अब परिवार में जो है 18 वर्ष से कम का बोला गया, ना कि ज़्यादा का बोला गया। अगर कम का है तो फिर यहाँ पे जुड़ेगा। अगर कोई इनकम है तो दीजिए, 18 वर्ष से कम है तो इनका इनकम जो जीरो होगा। अगर अभ्यर्थी भी 18 वर्ष से कम उम्र का है तो उनका भी इनकम जीरो होगा। तो यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ माता पिता का इनकम शो हो, करना होगा। ठीक।
चलिए परिवार को हम समझ चुके हैं, तो चलिए फिर से वापस इस फॉर्म में आ जाएंगे। तो यहाँ पे इस अनुसार से आपको फिल करना होगा और यहाँ पे ध्यान रखेंगे ये जो हम बना रहे हैं इनकम सर्टिफिकेट ये ईडब्ल्यूएस के लिए बना रहे हैं। और यहाँ पे आपको ध्यान रखना होगा कि ईडब्ल्यूएस के लिए अगर आपका इनकम 8 लाख से ज़्यादा है साल का, परिवार का इनकम 8 लाख से ज़्यादा है, तो फिर आप ईडब्ल्यूएस के लिए एलिजिबल नहीं है, आप ews certificate नहीं बना सकते हैं। या फिर नीचे में यहाँ पे जो है चार तरह का कंडीशन दिया गया है, यहाँ पे देखिए यहाँ पे लिखा है चार तरह का कंडीशन। पहला कंडीशन ये है कि आपके पास अगर 5 एकड़ कृषि योग्य भूमि या उससे ऊपर है तो फिर भी आप इस ईडब्ल्यूएस को नहीं बना सकते, यानी एलिजिबल नहीं है। यहाँ पे लिखा है निम्नलिखित में से किसी भी सीमा से अधिक नहीं है, यानी 5 एकड़ भूमि अगर आपके पास है तो आप ईडब्ल्यूएस के लिए एलिजिबल नहीं है, आप नहीं बना सकते। अगर नहीं है तो फिर बना सकते हैं। या फिर यहाँ पे 4 पॉइंट है, चारों में से किसी में भी आप नहीं आते हैं तभी बना सकते हैं। अगर इनमें से एक भी पॉइंट में अगर आप आते हैं तो फिर आप नहीं बना सकते। अधिसूचित नगर पालिका के अंतर्गत 100 गज अथवा इससे अधिक का आवासीय भूखंड या फिर अधिसूचित नगर पालिका के इतर यानी कि आसपास में जो वर्ग 200 वर्ग गज या इससे अधिक का आवासीय भूखंड, ये यहाँ पे आप देख लेंगे। अगर इसके अंतर्गत आप आते हैं तो आप एलिजिबल नहीं है। अगर इनमें से किसी भी कंडीशन को आप फॉलो नहीं करते हैं तो आप जो है एलिजिबल हैं, आप अप्लाई कीजिए। और आपका इनकम जो है, परिवार का इनकम 8 लाख से कम होना चाहिए। अगर आप EWS certificate बना रहे हैं तो, ज़्यादा है तो फिर आपका नहीं बनेगा। तो आपका जो इनकम के बेस पे बनेगा, ये जब बनाएंगे तो यहाँ पे जो है आपको उसी अनुसार से फिल करना है, कौन स्रोत से कितना इनकम आपका आ रहा है वो यहाँ पे आपको बताना होगा। तो चलिए इस तरह से हमने यहाँ पे फिल कर दिया। अगर आपका सरकारी सेवा से है तो वो भी आपको यहाँ पे बताना होगा। और यहाँ पे ध्यान रखेंगे सरकारी सेवा से अगर आपका इनकम होगा तो आपको हो सकता है कि डॉक्यूमेंट के तौर पे आपको जो है ना एक स्लिप भी आपको देना होगा और बताना होगा कि मेरा इनकम जो है इतना है। वो स्लिप आपको जो है मिल जाएगा, वो आप देख लेंगे किस प्रकार से आप निकाल सकते हैं। जो आपका सैलरी स्लिप होगा वो आपको यहाँ पे देना होगा, क्योंकि इससे पहले मेरे पास एक कमेंट आया हुआ था ये सरकारी नौकरी वाला, क्योंकि उन्होंने बताया कि मैंने सरकारी सेवा का जो है ऑप्शन सेलेक्ट किया था, मैंने इनकम भरा था, लेकिन जो सिर्फ आधार कार्ड अपलोड किया था मेरा रिजेक्ट हो गया। रीजन में ये था सैलरी स्लिप जो है अपलोड नहीं करने के कारण। तो अगर आप गवर्नमेंट जॉब अगर आप यहाँ पे फिल करते हैं, इनकम देते हैं, तो आपको सैलरी स्लिप जो है खास करके अपलोड कर दीजिए, जिससे कि आपका रिजेक्ट नहीं होगा। चलिए ये सारा चीज़ हो गया, नीचे ये ऑटोमेटिक आपका हो जाएगा। उसके बाद यहाँ कैप्चर को फिल करेंगे सब यहाँ पे, उसके बाद प्रोसीड पे क्लिक करेंगे। आगे का काम आपका सेम रहेगा। यहाँ पे बस हम आपको बता देते हैं कि कौन कौन से डॉक्यूमेंट देना है। जैसे देखिए नॉर्मली ईडब्ल्यूएस के लिए अगर आप बना रहे हैं तो अपने आधार कार्ड को अपलोड कीजिए। अगर पिताजी का आधार कार्ड अपलोड करना चाहें तो कर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। नहीं कीजिएगा फिर भी कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप गवर्नमेंट जॉब से आते हैं तो अपना जो सैलरी स्लिप अपलोड कीजिए और अपने आधार कार्ड को अपलोड करके यहाँ पे आपको सबमिट कर देना। सेम प्रोसेस है, वही सेम टू सेम।
अब हम जान लेते हैं कि ईडब्ल्यूएस कैसे अप्लाई करना है। तो ईडब्ल्यूएस अप्लाई करने के लिए फिर से इसी में आएंगे। यहीं पे आने के बाद नीचे हम देखिए यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए आय और संपत्ति प्रमाण पत्र निर्गमन। तो यहीं पे आप क्लिक करेंगे, ब्लॉक स्तर पे क्लिक करेंगे तो ये फॉर्म आपका निकल के आ जाएगा। देख लीजिए यहाँ पे ये ईडब्ल्यूएस का फॉर्म है, तो यहीं पे आपको अप्लाई करना होगा। तो सेम प्रोसेस है। सबसे पहले आपको यहाँ पे बताना होगा कि आपको जो है ईडब्ल्यूएस जो प्रमाण पत्र चाहिए अंग्रेजी में चाहिए या हिंदी में चाहिए। अगर यहाँ डिफॉल्ट जो है पहले से हिंदी सेलेक्ट रहता है, यहाँ पे हम अंग्रेजी को सिलेक्ट करेंगे। सेम प्रोसेस है। यहाँ पे जेंडर को अभिवादन में आप सिलेक्ट कीजिए, जो भी आप रखना चाहें रख सकते हैं। चलिए यहाँ पे मेल को सिलेक्ट करेंगे तो इस अनुसार से अभिवादन आपका आएगा। यहाँ पे अपना नाम, अपना डेट ऑफ बर्थ, यहाँ अंग्रेजी हिंदी में नाम फिल कर देंगे। रेसिडेंशियल एड्रेस आपको यहाँ पे बताना होगा, जो आपने निवास प्रमाण पत्र अभी बनाया है उसमें आपका क्या एड्रेस आपने फिल किया है, किस तरह से फिल किया, उसी अनुसार से सारा चीज़ आपका होना चाहिए सेम टू सेम। चलिए राज्य, जिला, अनुमंडल, प्रखंड सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद वार्ड नंबर, यहाँ पे जो है पंचायत का नाम, गांव का नाम, थाना, डाकघर, पिन नंबर और सेलेक्ट कर लेना। ये देखिए होल्डिंग नंबर, सर्कल नंबर, ये होल्डिंग नंबर, जगह जमीन का जो है ये नंबर सब होता है। इसमें देखिए स्टार मार्क नहीं लगा हुआ, अगर आप के पास है तो दीजिए, अन्यथा स्टार मार्क नहीं है तो इसको छोड़ दीजिए। यहाँ पे आपको ध्यान रखना होगा, अगर आप ईडब्ल्यूएस अप्लाई करने के लिए आएंगे तो इन दोनों ऑप्शन में से एक ऑप्शन को सिलेक्ट करना होगा। ज़्यादातर जो है कैंडिडेट गलती कर देता है, कोई सा भी ऑप्शन सेलेक्ट कर देता है, बस हो गया। ऐसा नहीं है, आपको अपना कैटेगरी देखना होगा कि आपकी कैटेगरी क्या है। जनरल है, ओबीसी से आप आते हैं, बीसी ईबीसी से आते हैं, उस अनुसार से आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना होगा दोनों में से। अगर इनमें से आप गलती कर देंगे तो हो सकता है आगे आपको दिक्कत हो जाए, अगर गलती सेलेक्ट करेंगे तो आगे कहीं ना कहीं आपको दिक्कत हो ही जाएगा। तो सबसे पहले इसको पढ़ना, देखिए क और ख में से में से किसी एक को सिलेक्ट चुने। देखिए यहाँ पे क नंबर में बोला जा रहा है कि केंद्र हेतु यानी कि सेंट्रल में, केंद्र हेतु यानी कि सेंट्रल में अन्य पिछड़ा वर्ग यानी कि ओबीसी एवं यानी कि सेंट्रल में जो है ओबीसी और बिहार हेतु जो है अनुसूचित जाति यानी कि एससी, अनुसूचित जनजाति यानी कि एसटी, पिछड़ा वर्ग यानी कि बीसी, अत्यंत पिछड़ा वर्ग यानी कि ईबीसी के सूचीबद्ध में नहीं है। इसको सिलेक्ट करने का मतलब ये हुआ कि आपकी जो जाति है वो जाति जो है सेंट्रल का जो ओबीसी का लिस्ट में उसमें भी नहीं आता है और बिहार का जो लिस्ट है एससी, एसटी, बीसी, ईबीसी का उसमें भी नहीं आता है। अगर एक शब्द में बोले तो आप ना ही ओबीसी से आते हैं, ना ही एससी से आते हैं, ना ही एसटी से, ना ही बीसी ईबीसी से आते हैं। तो इसका मतलब वो आप जनरल से आते हैं। आपको को नंबर सेलेक्ट करना है और ख नंबर वही व्यक्ति सेलेक्ट करेगा। यहाँ पे देखिए बिहार हेतु यानी कि बिहार में एससी एसटी की सूचीबद्ध में नहीं आता है। अगर ऐसा व्यक्ति जो बिहार में एससी एसटी नहीं है लेकिन यानी कि जबकि पिछड़ा वर्ग यानी कि बीसी अत्यंत पिछड़ा वर्ग यानी कि ईबीसी की सूची में है, जो आपका स्टेट में जो है ना बीसी ईबीसी का जो है सर्टिफिकेट लिस्ट होता है उसमें आप आते हैं, एससी एसटी से नहीं आते हैं, लेकिन सेंट्रल वाला जो ओबीसी का लिस्ट है उसमें आप नहीं आते हैं तो इसका मतलब ख को सिलेक्ट करेंगे। एक शब्द में यहाँ पे समझिए, अगर आप जनरल कैटेगरी से हैं, सेंट्रल में भी स्टेट में भी, तो क को सिलेक्ट कीजिए। अगर आप स्टेट यानी कि बिहार में आपका जाति बीसी ईबीसी है लेकिन सेंट्रल में आपका जाति जो जनरल हो जाता है, तब यहाँ पे ख को आप सेलेक्ट कीजिए। तो चलिए यहाँ पे हम क को सिलेक्ट करेंगे और क को सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे जाति बताना होगा। अगर कोई व्यक्ति ख को सिलेक्ट करता है तो इसका मतलब हुआ कि स्टेट में जो है वो यानी कि बिहार में जो है बीसी बीसी से है लेकिन सेंट्रल में जो है वो जनरल है। तो वैसी स्थिति में आपको यहाँ पे जाति अगर मिल रहा है तो ठीक है, नहीं मिल रहा है तो अन्य का ऑप्शन सेलेक्ट करके आपको यहाँ पे जाति बताना होगा कि आपकी जाति क्या है। यहाँ पे हम क को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पे चलिए जो मैंने जाति प्रमाण पत्र में अप्लाई किया था, अप्लाई करते समय जो फिलअप किया था वही यहाँ पे फिल करेंगे। उसके बाद फादर्स नाम, मदर्स नाम फिल करना है। अगर आप मैरिड हैं तो यहाँ पे अपनी वाइफ का नाम या फिर अगर कोई आ, महिला है शादीशुदा तो वो यहाँ पे अपना हस्बैंड का नाम जो है टाइप कर देना है। उसके बाद अपना जो एक मोबाइल नंबर, एक जीमेल आईडी देना है। और यहाँ पे आपको एक फ़ोटो देना है। फोटो जो आपका सो अभी प्रमाणित होना चाहिए, वही फोटो जो आपका इससे पहले आपने जो सिग्नेचर करके रखा हुआ है, जो आपने जाति आय निवास में आपने दिया था, वही फोटो यहाँ पे आप दे दीजिए। उसके बाद यहाँ परिवार का कुल आय, तो आपने जो अभी इनकम सर्टिफिकेट बनाया है, जो आपने अप्लाई किया है, अप्लाई करते समय आपने टोटल इनकम कितना डाला है, ये टोटल परिवार का इनकम पूछा जा रहा है। लेकिन यहाँ पे आपसे ये नहीं पूछा जा रहा है कि कौन सा स्रोत से कितना आय हो रहा है, तो यहाँ पे आपसे नहीं पूछा जाएगा। लेकिन जब आप अप्लाई कर देंगे तो आपका जो इसी बेस पे जो आपका ये जो है ना ईडब्ल्यूएस का वेरिफिकेशन होगा, तो आपका जो इनकम इसमें है यही इनकम जो आपको यहाँ पे फिल कीजिए, ये ऑटोमेटिक आपका फिल हो जाएगा। और इसके बारे में हम पहले ही जान चुके थे और परिवार के बारे में भी हम पहले ही जान चुके थे। उसके बाद यहाँ पे आपको टिक कर देना है, नीचे आएंगे, ये कैप्चर को यहाँ पे फिल करेंगे, सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। आगे का जो प्रोसेस है सेम है, अटैच एनेक्सर का ऑप्शन आएगा, फिर डॉक्यूमेंट अपलोड करने का ऑप्शन आएगा, फिर सबमिट करेंगे, आपका फॉर्म सबमिट हो जाएगा। आपको करना ही है, डॉक्यूमेंट में इसमें क्या क्या देना है, देखिए जाति आय निवास अगर आपके पास नहीं है तो सिर्फ और सिर्फ आप अपना आधार कार्ड, अपने पिताजी का आधार कार्ड जो है दे करके फॉर्म को सबमिट कर दीजिए। सबमिट करने के बाद इसको बनने में यानी कि ईडब्ल्यूएस को जो है बनने में 21 दिन का टाइम लगता है। और यहाँ पे ध्यान रखेंगे, आपको जो आपने जो अभी ये ईडब्ल्यूएस अप्लाई किया है, अप्लाई करने के 2-3 दिन बाद, 3 दिन, 4 दिन, 5 दिन बाद जो है आपको ब्लॉक चले जाना है, सभी डॉक्यूमेंट लेके, ये ईडब्ल्यूएस का रिसीविंग लेकर के आपने जो अभी जाति या निवास अप्लाई किया है ये भी आपके पास होना चाहिए और कोर्ट से बनाया हुआ एक एफिडेविट भी आपके पास होना चाहिए। कहने का मतलब लिस्ट आपको जो स्क्रीन पे देखने को मिल जाएगा कि जब आप ब्लॉक जाएंगे वेरिफिकेशन के लिए तो आपको जो है ये डॉक्यूमेंट साथ में होना चाहिए। सबसे पहले EWS का जो है ये रिसीविंग होना चाहिए, आपके पास आपका आधार कार्ड होना चाहिए, जाति आय निवास होना चाहिए और कोर्ट से बनाया हुआ एक हाफी डिपीट आपके पास होना चाहिए। अगर आप ब्लॉक जाएंगे तो कौन कौन से डॉक्यूमेंट इसमें आपको लाना है, ठीक, वो आपको ब्लॉक में भी बता देगा। यहाँ पे भी हम आपको बता दें, ये सारा डॉक्यूमेंट हम आपको इसलिए बता रहे हैं क्योंकि मेरा एक बगल का है जो कि जनरल कैटेगरी से आता है, ठीक ना, वो EWS जब बनाया था तो उनसे ये सारा डॉक्यूमेंट मांगा था। तो हो सकता है कि आपके ब्लॉक में इतना डॉक्यूमेंट नहीं मांगे, या ये भी हो सकता है कि इतना डॉक्यूमेंट के अलावा कुछ और भी डॉक्यूमेंट मांग ले। तो वो एक बार आप ब्लॉक जाएंगे ना तो वहाँ से आपको पता चल जाएगा कि EWS वेरिफिकेशन के लिए हमको कौन कौन से डॉक्यूमेंट देना है, वो आपको बता देगा। उसके बाद उसी अनुसार से आपको डॉक्यूमेंट अपने ब्लॉक में जो है सबमिट करना है और उस वहाँ पे वेरिफिकेशन करवाना है वो आप, ठीक। चलिए यहाँ तक हो गया। अगर आपके पास जाति आय निवास है और हाफी डिपिट भी है तो जब आप सबमिट करेंगे, डॉक्यूमेंट जब अपलोड करेंगे तो उस समय कोशिश कीजिए सभी डॉक्यूमेंट को स्कैनिंग करके जो है ना आधार के साथ अपलोड करके अटैच करके एक ही पीडीएफ में जितना साइज में मांगेगा एक ही बार में आपको अपलोड कर देना। लेकिन अपलोड करने के बाद फिर जो है आपको ब्लॉक जाना ही होगा, चाहे यहाँ पे डॉक्यूमेंट आप अपलोड कीजिए या ना ही कीजिए, आपको ब्लॉक जाना जरूरी है। आपको सिर्फ एक बार ब्लॉक जाना होगा इसके वेरिफिकेशन के लिए। अगर आपका ब्लॉक लेवल का सर्टिफिकेट बन जाता है, अगर आपको सेंट्रल में यूज करना है तो उसके लिए आपको SDO लेवल का फिर बनाना होगा, ये SDO लेवल यानी कि अनुमंडल स्तर का। अगर SDO लेवल आप बनाएंगे तो अगर एक बार आप ब्लॉक लेवल का वेरिफिकेशन हो जाता है, सर्टिफिकेट बन जाता है, तो SDO लेवल पे आपको आपको ऑनलाइन ही अप्लाई कर देना और ऑनलाइन ही बन के आपका आ जाएगा। SDO लेवल पे जब अप्लाई करेंगे तो ये अंचल का सर्टिफिकेट सिर्फ अपलोड करना है, और जब SDO का बन जाएगा तो फिर जिला स्तर का अप्लाई करेंगे तो SDO लेवल का जो आपको सर्टिफिकेट अपलोड करना होगा। यहाँ पे आप ध्यान रखेंगे, एक बार सिर्फ आपको ब्लॉक जाके वेरिफिकेशन करवाना होगा अंचल स्तर पे, और ये दोनों स्तर पे आपको नहीं जाना है, Online Apply कर दीजिए, आपका सर्टिफिकेट बन जाएगा। तो इस प्रकार से जो है आप अपना जाति आय निवास और EWS certificate को अप्लाई करेंगे। बनने के बाद, ठीक, जातीय निवास बनने के बाद जो है आप जो है इस तरह से जो अपना EWS का वेरिफिकेशन करवाना आपको है। ये वीडियो जो काफ़ी लंबा हो चुका है क्योंकि इस वीडियो में मैंने आपको प्रॉपर तरीका से ए टू जेड जो है स्टेप बाय स्टेप मैंने आपको बताया हुआ है। इसके बाद भी अगर किसी तरह का कोई कन्फ्यूजन है, कोई दिक्कत है तो वीडियो के नीचे कमेंट कीजिए। और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो है इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, उसके बाद जो है आपको व्हाट्सएप ग्रुप मिल जाएगा, जीमेल मिल जाएगा, ये सारा चीज़ आपको मिल जाएगा। हमसे कांटेक्ट करने का आप कांटेक्ट कीजिए। आप कोशिश कीजिए कि इंस्टाग्राम पे मैसेज करने का, और चाहे तो आप टेलीग्राम पे भी कर सकते हैं। ग्रुप ये जो है ज्वाइन हो जाइए, ठीक। तो यही था आज का वीडियो। तो उम्मीद है कि ये वीडियो जो है आप सबको पसंद आया होगा, और वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद। Thank you so much. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद और जय भारत।